Hello friends, good evening, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हम सभी लोग? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जो हमारी सीरीज चल रही है मीटर एंड राइम की, तो मीटर एंड राइम मैंने कल तक कंप्लीट कर दिया है। आज हम आप लोग को पढ़ाएंगे Stanza. Stanza क्या होता है आज आप लोगों को इसके बारे में जानना है। Stanza को आप किस टाइप से यूज करते हैं ये भी जानना है। literature में Stanza का क्या काम होता है ये भी आपको आज हम लोग बताएंगे, ठीक है। तो चलिए क्लास स्टार्ट हो गई है। क्लास स्टार्ट करने से पहले जो चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, कमेंट कर लें, शेयर करें, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्लास को देरी ना करते हुए यहीं पे स्टार्ट करेंगे। तो देखिए जो हमारे UP TGT PGT other state level के जितने भी exam हैं, ये आपके stanza, metre and rhyme, literary term, ये सारे जितने भी आपको टॉपिक दिए जा रहे हैं, इनसे आपको कम से कम चार से पाँच नंबर के क्वेश्चन हर टॉपिक से आपको देखने को मिलेंगे हर exam में। तो आप लोग इनको मिस ना करें। आप अगर वीडियो पिछली नहीं देखे हैं तो आप लोग जा कर के उनको आप देख लीजिए। जो हमारी हम कोशिश करते हैं आपको अच्छा से अच्छा कंटेंट देने की, तो आप लोग का अगर सपोर्ट अच्छा मिलेगा हमको तो उससे हम मोटिवेट होंगे और आपके लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे Stanza. Stanza होता क्या है, देखिए stanza a division of poem consisting of two or more lines arranged together as a unit. Especially in stanza, a group of lines together in the pattern of metric length or sequence of a rhyme. ठीक है, तो देखिए Stanza क्या होता है, एक पोएम को डिवीजन करता है, कंसिस्टिंग किसमें, लाइनिंग में। मतलब कि कोई पोएम होगी उसको कैसे डिवीजन करेगा, जैसे फोर्टीन लाइंस के जैसे मान लीजिए आपकी सनेट्स हैं तो उसको किस किस टाइप में, या तो जैसे थ्री थ्री लाइन में उसको कनेक्ट कर देगा, ठीक है, डिवाइड कर देगा, या तो उसको फोर फोर लाइन में, या तो उसको टू लाइन में, इस टाइप में जैसे कर देता है कोई पोएम को, है ना। तो वो हमारा क्या कहलाएगा, वो हमारा कहलाएगा Stanza. स्पेशली मतलब कोई ग्रुपिंग बना के, कोई लाइनों का एक ग्रुप बना के पोएम को डिवाइड करें, ठीक है, उसका एक पैटर्न बना दें, जैसे तीन तीन का पैटर्न बना दिया, तीन तीन लाइनों का, या फिर फोर फोर लाइन का, या तो टू टू लाइन का, जैसे किस किसी राइटर को जैसे अच्छा लगे उस टाइप में उसकी लेंथ सीक्वेंस बिल्कुल एक जैसी उनकी राइमिंग के साथ बना दी जाए तो वो हमारा क्या कहलाता है, वो हमारा कहलाता है Stanza. ठीक है, मतलब लाइनिंग का कोई सीक्वेंस दे दिया जाए, सीक्वेंस दे दिया जाए, कोई पैटर्न दे दिया जाए, या उसका कोई ग्रुप बना दिया जाए, ठीक है, या तो अपने अनुसार, या तो थ्री लाइंस में हो सकती हैं या टू लाइंस में हो सकती हैं, एक लाइन का कोई Stanza नहीं माना जाता।
ठीक है, एक लाइन का कोई Stanza नहीं माना जाता, एक लाइन से ज़्यादा की जो होंगे, लेकिन कुछ राइटर मान भी लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग एक लाइन के Stanza नहीं मानते हैं। ठीक है, 2 lines, 3 lines, 4 line, 5 line, 6 line, 7 line, 8 line, 9 line, 10 line, जितने लाइन के जिसको मन हुआ है वो Stanza यूज कर सकता है अपनी पोयम में। पोयम में या प्रोज पे भी Stanza यूज किया जा सकता है। ठीक है, चलिए देखते हैं Stanza कैसे, Stanza के स्ट्रक्चर क्या होता है देख लीजिए। Stanza ये तो कोई पैटर्न में बन जाएगा और है ना, ओरिजिनेशन बन जाएगा उसके सेट ऑफ मोड शेप। वही बात बताना, राइटर का जैसे कोई मोड हो सकता है कि वो किस टाइप में उसको, ए, ब-, लिखनी है पोएम, किस टाइप में उसको Stanza देना है, या उसका कोई शेप हो सकता है, उसका कोई पैटर्न हो सकता है, उसके कोई ओरिजिनेशन हो सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ें होती हैं ये Stanza बनाने का। जैसे है ना, ऐसे करके दे दिया जाए 2 2 का Stanza, मान लो ये बन गया, 3 3 का, ये देखिए बन गया ना। इसी तरीके 4 4 का, 4 4 का ग्रुपिंग है, उसके बाद स्पेस कर दीजिए, फिर उसके बाद स्पेस के बाद 4 4 का। देखिए देखने में भी अच्छा लग रहा है कि नहीं भाई ये पोएम है, ये पोएम की लाइंस हैं, ये सारे ग्रुपिंग वर्ड में बने हैं ना, एक इनका एक पैटर्न है ना अलग अलग, 3 3 लाइंस का पैटर्न बन गया, ये 4 4 लाइंस का पैटर्न बन गया, ठीक है, ये 2 2 लाइंस का पो-, पैटर्न बन गया, शेप भी बना हुआ है। तो ये सब क्या कहलाएँगे, ये हमारे कहलाएँगे Stanza. क्या कहलाएँगे, यही हमारे कहलाए जाते हैं Stanza. देखिए अब Stanza होते कितने टाइप के हैं ये भी देख लीजिए। सबसे पहला जो हमारा Stanza होता है मोनोस्टिच। क्या होता है, सबसे पहला जो Stanza होता है मोनोस्टिच। अब मोनो मीन्स क्या होता है, मोनो मीन्स होता है एक। क्या होता है, एक, मतलब कि वन। ठीक है, तो देख लीजिए a one line stanza monostich can be also entire poem. मतलब कोई ऐसी पोएम जो सिर्फ कैसी हो, एक लाइन की हो। कैसी हो, एक लाइन की बस पोएम दे दिए जाए ऐसी, उन, उसको इन्होंने क्या मान लिया है, उसको इन्होंने मान लिया है मोनोस्टिच। हाँ, मोनोस्टिच Stanza मान लिया है। एक लाइन की कोई पोएम होगी, पूरी पोएम होगी एक लाइन की, तो वो क्या बन जाएगी, वो बन जाएगी मोनोस्टिच। ठीक है, बात क्लियर हुई नहीं। मोनो का मतलब क्या होता है, एक होता है। ठीक है, तो क्या बन गया है, मोनोस्टिच, मतलब वन लाइन का एक पोयम। ठीक है, वो बन गया वन लाइन का एक Stanza. बात क्लियर हो रही है ना। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे क्या है हमारा कॉपलेट। अब कॉपलेट तो आप लोगों ने सुना होगा, कॉपलेट जैसे हमारे शेक्सपियर जो राइटर उन्होंने भी यूज़ किया है। ठीक है, हीरोइक कॉपलेट का आपने नाम सुना होगा। ठीक है, वही होता है ये सब। कॉपलेट क्या होता है, कॉपलेट होता है a stanza with 2 lines at the rhyme.
कॉपलेट हमेशा टू लाइंस का होता है। कितने का? टू लाइंस का, ऐसे ऐसे, ठीक है। जो हमारे ड्राइडन साहब थे, कौन थे? जो हमारे ड्राई ड्राइडन साहब थे, इन्होंने ये कॉपलेट का यूज़ किया है अपने उसमें, ठीक है। जो भी उन्होंने लिखा है उसमें उन्होंने क्या यूज किया है? कॉपलेट का यूज किया है, ठीक है। कॉपलेट कितनी लाइंस की होती है? टू लाइंस। इनकी जो राइमिंग होती है, इनकी राइमिंग दोनों में बिल्कुल सेम होती है। कैसी होती है? दोनों में सेम होती है, ठीक है। जो हीरोइक कॉपलेट होता है, जो हीरोइक कॉपलेट होता है उसमें जो राइमिंग होती है, एक मिनट, उसमें जो उसकी राइमिंग होती है उसमें ज़रूरी नहीं रहता है कि वो सेम ही हो, एक जैसी ही हो, ठीक है। बस इतना ही फ़र्क होता है, बाकी वही होता है सब। फॉर एग्जांपल देख लीजिए, जैसे क्या दिया गया है, true wit nature to advantage dressed, true wit nature to advantage dressed. इसी तरीके क्या है, what oft was thought never so well expressed. देखिए टू लाइन्स है ना, बिल्कुल टू लाइन्स है। टू लाइन्स का मतलब क्या बन गया? कॉपलेट बन गया। अब इनकी जो देखिए जो लास्ट वर्ड है क्या है? ड्रेस्ड, इसका क्या है? एक्सप्रेस्ड। बिल्कुल सेम राइमिंग है ना, हाँ बिल्कुल सेम राइमिंग है। तो ये हमारा क्या बन गया? ये हमारा बन गया कॉपलेट। क्या बन गया? कॉपलेट। टू लाइन का स्टेंजा क्या बन गया हमारा? कॉपलेट बन गया। बात क्लियर हो रही है ना? जो हमारे शेक्सपियर के जो सनेट्स हैं उन्होंने कैसा पैटर्न यूज किया है? Four plus four plus four plus two. तो ये जो लास्ट का टू है ये ही हमारा क्या है? कॉपलेट है। जो ये फोर फोर है ये हमारे क्या है? क्वार्टेन, क्वाट्रेन, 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 मतलब कि फोर फोर लाइन का इन्होंने यूज किया है तीन Stanza में और एक Stanza में टू लाइन का, ठीक है। ये इन, इनका सेट सनेट पैटर्न है किसका? शेक्सपियर का, ठीक है। तो बात क्लियर हो गई नहीं यहाँ से आपको? इनकी राइमिंग बिल्कुल सेम होगी, टू लाइंस के ये रहेंगे। थर्ड हो, थर्ड हमारा क्या है? थर्ड हमारा है टर्सेट। अब देखिए टर्सेट क्या होता है, ठीक है। देखिए टर्सेट होता है a stanza with three lines that either first line and third line rhyming which is called tercet. देखिए ये ये कह रहे हैं कि ये Stanza कितने लाइन का होता है? थ्री लाइन का होता है। कितने लाइन का? थ्री लाइन का होता है, ठीक है। और इसकी जो फर्स्ट लाइन होगी ये वाली लाइन, और इसकी जो थर्ड वाली लाइन होगी ये वाली लाइन, ये दोनों आपस में क्या करेंगे? ये आपस में राइम करेंगे। क्या करेंगे? राइम करेंगे ये, ठीक है। ये आपस में राइम करेंगे।
फर्स्ट एंड थर्ड, और यही हमारा क्या कहलाएगा, यही हमारा कहलाएगा टर्सेट। इसको हम टेर्जा राइमा भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, टेर्जा राइमा, इसका भी मतलब यही होता है, ठीक है। क्या बोल सकते हैं, टेर्जा राइमा भी बोल सकते हैं। इसके देखो जो पैटर्न होता है, पैटर्न कैसा होता है देख लीजिए, A B A B A B, मतलब इसको आप ए मान सकते हैं, इसको बी क्योंकि ये मैच नहीं करता, और इसको ए क्योंकि ये दोनों का पैटर्न क्या है, राइमिंग सेम है, तो इसको भी हमने ए मान लिया। तो ये हमारा क्या बन गया, ए बी ए, क्योंकि तीन लाइन है तो तीन लाइन का हमने बना दिया। इसी तरीके आप इसको हटाइए, इसको आप क्या कर सकते हैं, इसको आप जैसे बी मान लें, इसको भी बी मान लें क्योंकि दोनों की सेम पैटर्न है, इसको ए मान लें, ये भी बन जाएगा, ठीक है। इसी टाइप से बनाए जाते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। देखिए फॉर एग्जांपल से आप लोग देख लीजिए, समझ लीजिए। जैसे क्या दिया है हमारा एग्जाम्पल टर्सेट का, he claps the crag, he claps the crag with crooked hands, close to the sun it only lands, ring with the azure word it sends. देखिए जो इसके लास्ट वर्ड है, हैंड्स, लैंड्स एंड सैंड्स, ये तीनों राइम कर रहे हैं ना, बिल्कुल। सैंड्स, हैंड्स, ये बिल्कुल राइम कर रहा है, बिल्कुल कर, कर रहा है, ठीक है। ये तीनों या तो तीनों राइम करेंगे या तो दो राइम करेंगे, लेकिन ज़्यादातर कौन राइम करेगा, फर्स्ट या थर्ड। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, ये हमारा कहलाएगा टर्सेट, ठीक है। ये हमारा बन जाएगा टर्सेट। अब नेक्स्ट हमारा क्या है, क्वाट्रेन। क्या है क्वाट्रेन? क्वाट्रेन मीन्स ही होता है हमारी फोर लाइन। क्या होती है हमारी फोर लाइन, कैसी, ऐसे ऐसे करके हमारा ये Stanza बनता है फोर लाइन का। A stanza four line with the second of fourth line rhyming, मतलब सेकंड किससे करेगी, फोर्थ से। वन किससे करेगी, टू से। वन टू से, वो वन थर्ड से करेगी, सेकंड फोर्थ से राइमिंग करेगी। ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा क्वाट्रेन। देखें एक मिनट, देखिए ये क्या है फोर लाइन की, देखिए राइम क्या है इसकी, देखिए जैसे चारों भी हो सकती हैं, बिल्कुल ऐसे हैं, ये चारों का राइम करें तो भैया उनको ए ए बोल दो आप, ठीक है। ए ए बन गई हमारी, क्योंकि चारों राइमिंग कर रही हैं, ए ए बन गई। अगर हो सकता है कि आपकी ये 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 वाली राइमिंग करें तो आप इनको ए ए मान लो, और ये राइम नहीं कर रहे हैं तो इनको, ये दोनों आपस में राइम कर रहे हैं तो इनको बी भी मान लो, ये दोनों आपस में राइम कर रहे हैं तो इनको ए मान लो। ऐसा भी हो सकता है, ए बी ए बी भी हो सकती हैं, ठीक है। मतलब इसका इससे भी मिल सकता है, इसका इससे मिल सकता है। इस तरीके से हमारे राइमिंग बनते हैं। तो बात क्लियर हो रही है ना? अगर क्लियर हो रही है तो यस या नो में आंसर दीजिए सब लोग।
चलिए अब हम बताएंगे आपको सेस्टेट। सेस्टेट क्या होता है देख लीजिए। A stanza with six line stanza lines rhyme C D E C D E, मतलब ये कितनी लाइन का होता है? ये हमारा सिक्स लाइन का होता है। कितने लाइन का? सिक्स लाइन्स का होता है, ठीक है। जैसे अभी तक क्या पढ़ा है, वन टू थ्री फोर फाइव है ना, अब ये क्या है, सिक्स लाइन का, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ठीक है। इनका राइमिंग पैटर्न कैसा होता है देख लीजिए, सी डी ई, फिर सी डी ई, ठीक। सी सी डायरेक्ट कहाँ पे पहुँचा, ये चौथी लाइन पे, इनसे इनका राइम किया। ई पांचवी लाइन से इनका डी ऐसे, इस टाइप से राइमिंग किया है। तो ये हमारे क्या बन गए, इस टाइप से भी बन सकते हैं, दूसरी टाइप से भी बन सकता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, सेस्टेट। बस आप इतना जान लीजिए सेस्टेट हमारा कितनी लाइन का होता है, सिक्स लाइन का होता है, ठीक है। अब सेवन लाइन का देख लीजिए, सेवन लाइन का क्या होता है, सेप्टेट। क्या होता है सेप्टेट? इसको हम राइम रॉयल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेप्टेट। राइम रॉयल क्यों बोलते हैं? जो ये हमारे किंग जेम्स फर्स्ट थे, किंग जेम्स जो फर्स्ट थे, इन्होंने अपने इंग्लैंड में ये वाला पैटर्न अपनाया गया था, कौन सा, सेप्टेट वाला। तो इसीलिए इन्हीं के नाम पे हम इसको क्या बोलते हैं, कौन सा, राइम रॉयल पैटर्न बोलते हैं। क्या बोलते हैं? राइम रॉयल पैटर्न बोलते हैं। और जो सेप्टेट बोला जाता है इसी को चौसेरियन Stanza भी बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने चौसर ने भी अपने उस पर यूज किया था, पोइट्री पे यूज किया था ये लाइंस। कौन सी, राइम रॉयल लाइंस, मतलब कि सब चौसेरियन Stanza यूज किया था। मतलब कितने लाइंस का ये होता था, ये सात लाइन का होता था। कितने लाइन का होता था? सात लाइन का होता था, ठीक है। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, इसको हम क्या क्या बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं septet, rhyme royal, Chaucerian stanza. ये कितने लाइंस का होता है, ये हमारा सेवन लाइंस का होता है, ठीक है। देख लीजिए चाहे, a stanza with seven lines, a first use stanza in England by Chaucer. किसने यूज किया था? चौसर द्वारा इंग्लैंड में यूज किया जा गया था। किसके साम्राज्य में? किंग जेम्स फर्स्ट के साम्राज्य में, ठीक है। बात क्लियर हो रही है ना सब लोगों को? बिल्कुल। अब इसी तरीके हमारा क्या होता है, ऑक्टेव। ऑक्टेव क्या होता है देख लीजिए, octave a stanza with eight lines. कितने लाइंस का होता है? एट लाइन। ऑक्टेव कितने लाइंस का होता है? एट लाइंस का होता है, ठीक है।
देखिए ऐसे करके पैटर्न बना होगा हमारा, कितने एट लाइन का पैटर्न बना होगा। और इसमें कैसे बन सकती है पैटर्न, ए बी ए बी, मतलब इसका इससे बन गया, इसका इससे बन गया, ए बी ए बी, फिर इसका इसके बन गया, फिर सी सी, ऐसे करके, ठीक है। ऐसे करके पैटर्न भी बन सकता है और भी दूसरी तरीके से पैटर्न भी बन सकता है, जैसे ए ए भी बन सकता है, बी बी भी बन सकता है, इस टाइप से। तो ये हमारी पोएम के अकॉर्डिंग राइमिंग के अनुसार होता है कि किस टाइप की राइम बना रही है, उस टाइप से हम लोग इसको Stanza को डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा क्या है, एक्सपे-, हाँ, स्पेंसेरियन Stanza. देखिए इसको स्पेंसेरियन Stanza क्यों कहा जाता है, ये हमारी नाइन लाइंस का होता है। सबसे पहले तो कितनी लाइंस का होता है, नाइन लाइंस। और ये जो हमारे कौन से राइटर थे, स्पेंसर। कौन से राइटर थे, स्पेंसर। इनके नाम से ये हमारा क्या है, Stanza जाना जाता है, ठीक है। इन्होंने अपनी जो इनकी एलोगरी एक, एक उन्होंने लिखी थी, कौन सी, फेरी क्वीन, ऐसे करके कुछ एलेगरी थी, ठीक है। तो उसमें उन्होंने ये यही चीज़ यूज किया था, कौन सा, स्पेंसेरियन Stanza, मतलब लाइन नाइन लाइंस का इन्होंने Stanza यूज किया था, इसलिए बोला जाता है क्या, स्पेंसेरियन Stanza. क्या बोला जाता है, स्पेंसेरियन Stanza बोला जाता है। मतलब स्पेंसर के नाम से हमारी कितनी लाइंस होती हैं इसमें, नाइन लाइंस होती हैं। कितनी लाइंस होती हैं, नाइन लाइंस का एक ग्रुप बना दिया जाता है, ठीक है। किसका ग्रुप, नाइन लाइंस, किसको हम क्या बोलते हैं, पैटर्न, ठीक है। यही हमारा बन जाता है Stanza. तो बात क्लियर हुई ना, Stanza सबको समझ में आ रहे हैं ना सब लोगों को? I hope सब लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे जितने भी मैंने Stanza बताया। Stanza होता क्या है ये मैंने आपको बता दिया। Stanza किस टाइप से स्ट्रक्चर इसका बनता है, pattern, origination, set a mood and shape, मतलब कि किसी का मूड हो सकता है, किसी का शेप हो सकता है, किसी के पैटर्न के अनुसार हमारे बनाया जा सकता है। कितने टाइप के होते हैं ये भी हमने बताया कि मोनो स्टिच मतलब वन लाइन Stanza, कॉपलेट मतलब टू लाइन Stanza, और जो हमारे टर्सेट है मतलब थ्री लाइन Stanza को बोलते हैं। जो हमारा क्वाट्रेन है मतलब फोर फोर लाइन Stanza, सेक्सटेट हमारा सिक्स लाइन Stanza, सेप्टेट हमारा सेवन लाइन Stanza, ऑक्टेव हमारा eight line Stanza and Spenserian Stanza मतलब कि नाइन लाइन्स का। ये हमारा क्विक रिवीजन था, ठीक है। तो ये चीज़ें आप, आप लोगों को लिटरेचर में याद कर लेनी है, ठीक है। क्या करना है आप लोगों को, ये सब चीज़ें याद कर लेना है। जब आप लोग याद कर लेंगे तो आपको ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। अगर आप वीडियो एक से दो बार नहीं देख पा रहे हैं, एक ही बार देख रहे हैं, तो आप इसका नोट्स भी बना सकते हैं जो कि आपको हमेशा यूज होंगी, चाहे वो यूपी टीजीटी का exam हो, पीजीटी का exam हो या कोई अदर स्टेट लेवल का exam हो, ये सब में यूज़फुल हैं। और यहाँ से आपका एक या दो नंबर का हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा ही जाता है हर exam में, जिसमें लिटरेचर आती है, ये मान लीजिए वहाँ से यहाँ से क्वेश्चन जरूर उठाया जाता है। Stanza, metre, rhyme and literary terms से कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन आप मान लीजिए, और मीटर, राइम एंड Stanza से इससे कम से कम दो तीन क्वेश्चन मान लीजिए, तो आपके सात आठ क्वेश्चन यहीं से बन जाते हैं जितने टॉपिक आपके कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है, तो जिसने वीडियो नहीं देखी है वो वीडियो को देख लें, स्टार्टिंग से बिल्कुल टॉपिक वाइज आपको सारी चीज़ें कंप्लीट की जा रही हैं। इसके बाद हमारा जो दूसरा टॉपिक होगा वो आपका क्या रहेगा, सरप्राइज रहेगा, तो आप लोग नोटिफिकेशन ज़रूर देखें। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you so much.